तो दोस्तों SEBI हो सकता है आने वाले टाइम में जो ट्रेडिंग आवर्स हैं स्टॉक मार्केट के लिए उसको एक्सटेंड कर सकती है। अभी जो स्टॉक मार्केट के ट्रेडिंग आवर्स चल रहे हैं वो 9:15 से लेकर 3:30 पीएम तक चलते हैं, जिसको बढ़ाकर 5 पीएम तक किया जा सकता है। तो यहां पर दो चीजें साम, सामने आ रही हैं। एक तो इक्विटी की अगर हम बात करते हैं, कैश मार्केट जिसे आप बोल सकते हैं, वो 5 पीएम तक एक्सटेंड की जा सकती है। बाकी जो एफएनओ मार्केट है वो 11:55 पीएम तक भी एक्सटेंड की जा सकती है, ऐसा यहां पर निकल कर आ रहा है। तो आने वाले टाइम में आपको देखने को ये चीज मिल सकती है। अब इसका फायदा और नुकसान क्या है उस चीज पे हम लोग यहां पर क्विकली बात करते हैं। आ, तो देखिए, सबसे पहले अगर हम इन्वेस्टर्स के एंगल से बात करते हैं, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई बहुत बदलाव नहीं होने वाला है। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनको बहुत ज्यादा मार्केट टाइमिंग से फर्क नहीं पड़ता है। फर्क किनको पड़ेगा? ट्रेडर्स को पड़ेगा। और मुझे लगता है कि ट्रेडर्स के एंगल से पॉजिटिव चीज ये नहीं सिर्फ इतनी है कि अगर आप जॉब के साथ साथ ट्रेडिंग करते हैं, एफएनओ में ट्रेडिंग करते हैं, तो अब आपको जॉब में अपना टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं होगी। 6-7 बजे जब आप जॉब से वापस आते हैं उस टाइम पे भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, तो ये सबसे बड़ा फायदा हो जाएगा। लेकिन नुकसान क्या है? देखिए, सबसे बड़ा नुकसान क्या है? मेंटल हेल्थ में नुकसान है। अभी सुबह 9 बजे से जो एक ट्रेडर है वो तीन साढ़े तीन बजे तक स्क्रीन के सामने बैठे रहते हैं, स्टॉक मार्केट को खोल के बैठे रहते हैं। वही चीज वो रात के 12 बजे तक कर रहे होंगे, क्योंकि जब तक मार्केट ओपन होती है ये चीज देखने को मिलती ही है कि ट्रेडर्स मार्केट में अपॉर्चुनिटीज ढूंढते रहते हैं। तो उस एंगल से काफी ये नेगेटिव चीज मुझे लगती है। पॉजिटिव बात है ब्रोकरेजेस के लिए, क्योंकि ब्रोकरेजेस के पैसे बढ़ जाएंगे, क्योंकि जितनी ज्यादा ओपन आवर्स होंगे उतना ज्यादा जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो ट्रेडिंग करने वाले हैं। गवर्नमेंट को भी फायदा होगा, जितनी ज्यादा ट्रेडिंग होगी उतना ज्यादा टैक्स कलेक्ट होता है एसटीटी वगैरह का, तो गवर्नमेंट को फायदा होगा, ब्रोकरेजेस को सबसे ज्यादा यहां पर फायदा होने वाला है। और देखिए सबसे बड़ा नुकसान क्या है, मैंने अभी कुछ टाइम पहले आपको बताया था कि आरबीआई की रिपोर्ट थी, ये चीज बोली गई थी कि सिर्फ 10% ही रिटेल जो ट्रेडर्स हैं वो एफएनओ सेगमेंट में पैसा कमा पाते हैं। अब वो जो 10% है वो और कम होने वाला है, क्योंकि जितना ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है ट्रेडिंग की रिटेल इन्वेस्टर्स को, उससे कोई एडिशनल बेनिफिट नहीं होगा, उससे नुकसान ही होने वाला है। तो मुझे लगता है कि ये जो डिसीजन लिया जाएगा ये बेसिकली ज्यादा फायदेमंद ब्रोकरेजेस के लिए और जो गवर्नमेंट को टैक्सेस के एंगल से उनको ज्यादा फायदा होने वाला है, रादर देन जो छोटे रिटेल ट्रेडर्स हैं उनको। तो ये मेरे को ऐसा लगता है कि यहाँ पे जो चीज है वो यहाँ पर निकल कर आएगी कि थोड़ा सा प्रॉब्लम, बस एक जो फायदा यहां पर नजर आता है कि जो लोग जॉब के बाद इसको करना चाहते हैं, अगर 12 बजे तक एफएनओ मार्केट एक्सटेंड हो जाती है तो उसका फायदा होगा। जनरली ये चीज जो फॉरेक्स की एप्स है वो जो 24/7 चल रही है, क्रिप्टो फॉरेक्स, तो उसको देखते हुए ये चीज ज्यादा मुझे लगता है कि की जा रही है। कमेंट सेक्शन में आप लोग भी बताइए कि इसका क्या आपके हिसाब से पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट इस चीज का होने वाला है। मेरी तरफ से बस इतना ही, धन्यवाद।